हेलो फ्रेंड्स स्वागत आपका हमारी चैनल सरकारी जॉब ज्यान पे आज की इस वीडियो हम बात करेंगे जे बी एनल हेलपर टू रेजल्ट के बारे में तो दोस्तों यहाँ पे आप सब लोग अप तयार हो जाई जो आपका रेजल्ट है ताकि जितनी भी important information हम आपके लिए यहाँ पे लेका है वह आपको पूरी मिल सके और दोस्तों वीडियो स्टाट करने से पहले आपसे हमारी चोटी सी request है अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब में कहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि आपको यहाँ पे JVNL के साथ साथ अन्य government exam की latest ability यहाँ से हम provide करवाते है वह आपको मिल सके तो दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे जो cut off है कितनी रहने वाली है तो दोस्तों अगर york category के लिए cut off के बात करें हम यहाँ पे तो लगबग 76 से 80 के आजपास आपकी जो cut off है है रहने वाली 76 से 80 के आजपास O BC category के लिए अगर हम बात करें आपर cut off के लिए तो आपki 72 से 75 रहने वाली है MBC छात्रों के लिए अगर बात करें हम यहाँ पर जो cutoff है तो उनकी दोस्ते हाँ पर 69 से 74 के आसपास जो cutoff है रहने वाली है SC और ST Candidates की cutoff दोस्ते अलगबग 66 प्लस रहने वाली है तो दोस्तों यह एक तो 100% आपकी जो cutoff है इतनी रहने वाली है पूरे सर्वे के इसाब के बाद आपकी जो cutoff हम यहाँ पर लेका है और दोस्तों हम यहाँ पर बात करेंगे आपको जो result date है वो कब तक आ जाएगा तो दोस्तों आपको जैसे की सबको पता है MBCR Action और EWSR Action की बज़े से और पहले जो है लोगसाब चुनाब के करान जो आपका result है हाँ पर अठका हुआ था तो अब बात करते हैं दोस्तों जो आपका result है हाँ पर 20 जुलाई से पहले पहले आने की पूरी संभामना है और 20 जुलाई से पहले पहले आपका result है कभी भी जारी कर दिया जा सकता है यहाँ पर तो यहीं दोस्तों बड़ी latest update ने कल क्या रही है JBNL Helper 2 results से related अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगए हमारे चैनल लाइक करें, शेर करें, सब्सक्राइब करें थैंक यू पर वच्छिं दिस वीडियो